इस गाने के बाद दिपिका को मधुबाला की तरह किया जाएगा यार मुगले आजम के वैसे तो सारे गाने हिट हैं लेकिन शांदार डांस और अद्बुद फिल्मांकन की वजह से मधुबाला पर फिल्माया गया गाना प्यार किया तो डरना क्या आज भी चाफ से सुना और देखा जाता है कुछ इसी तरह का यादगार गीत निर्देशक संचय लीला भनसाली बाजी राख मस्तानी के लिए बनाना जाते हैं उन्होंने मुगले आजम के इसी गाने से प्रेड़ना भी ली है जिस तरह मुगले आजम के गीत के लिए शीश महल का सेथ बनवाया गया था उसी तरज पर भनसाली ने आईना महल बनवाया है और दिपिका पादुकोन पर ये गीत फिल्माया कया है सूत्रों के मताबिक इस गाने की कोरियोक्राफी रेमो डिसुजा ने की है और गाना इतना उंदापन पड़ा है कि जिस तरह से मधुबाला को आज तक इस गाने के कारण याद किया जाता है वैसे ही दिपिका को भी वर्षों तक इस गाने के कारण याद रखा जाएगा ये दिपिका के करियर का सबसे अद्भूत गाना होगा और इसे बहतरीन बनाने में दिपिका ने कोई कसर बाकी नहीं रखी है